वेंडिगो एक पौरानिक प्राणी या बुरी आत्मा है जो अलगोंक्वियन लोग कथाओं से उत्पन हुई है, जो ज्यादातर सन्युक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के अटलांटिक तट पर है। वेंडिगो को अकसर एक ग्वेशकूर्ण आत्मा कहा जाता है, जिससे कभी-कभी मानव जैसी विशेशताओं वाले प्राणी के रूप में चित्रित किया जाता है, जो मनुश्यों को धारन करता है। ऐसा कहा जाता है कि इससे पीडितों में अत्रिप्त भूग की भावना, दूसरे इंसानों को खाने की इच्छा और हत्या करने की प्रवृत्ती पैदा होती है। कुछ अभ्यावेदन में वेंडिगो को बर्फ के दिल के साथ एक विशाल हिूमनॉइड के रूप में वर्नित किया गया है, जिसके द्रिष्टिकोन का संकेत गंदी बद्बू या अचानक बैमौसम ठंड से होता है। वेंडिगो मिथक मुख्य रूप से अलगों क्विन्भाशी जन जातियों से उत्पन हुआ है, जिनमें ओजिब्वे, सौल्टो, क्री, नसकापी और इनू लोग शामिल है। परंपरागत रूप से वेंडिगो को एक ऐसी आत्मा के रूप में देखा जाता है, जो मनुष्यों पर कबजा कर लेती है और उन्हें एक राक्षसी इकाई में बदल देती है। जबकि विभिन्न संस्कृतियों की अलग-अलग व्याख्याएं हैं, सामान्य विश्यों में वेंडिगो सर्दी, अकाल और मानव मास की अप्राकृतिक इच्छा की अभिव्यक्ती है। वे सर्दी, उत्तर, शीतलता, अकाल और भुखमरी से द्रिधता से जुड़े हुए थे। वेंडिगो के विवर्ण व्यापक रूप से भिन्न हैं, लेकिन इसे अकसर दुबलेप्तले, विशाल और अत्रिप भूख से क्षीन के रूप में चित्रित किया गया है। कुछ वृत्तान्तों में इसका वर्णन चमकती आखों, लंबी उंगलियों और एक समग्र कंकाल के रूप में किया गया है, जो डर पैदा करता है। इसकी उपस्तिती न केवल शारिरिक भुखमरी का प्रतीक है, बलकि आध्यात्मिक शय का भी प्रतीक है, एक इकाई जो अपनी ही इच्छाओं से इतनी त्रिप्त हो जाती है कि वह अब अपने मूल रूप में मौजूद नहीं रह सकती है। कभी कभी वेंडीगो को बेहत पतला लगभग शीन बताया जाता है, जिसकी सूखी त्वचा उसकी हड्यों को मजबूती से ढख लेती है। और ऐसा प्रतीत हो रहा था मानों उसे अभी अभी कब्र से निकाला गया हो। उसकी हड्या उसकी त्वचा पर उभरी हुई थी, उसका रंग राख भूरा मौत जैसा था, और उसकी आखें उनकी जेबों में गहराई तक धनसी हुई थी। उसके जो होंट थे वे खून से सने और फटे हुए थे। साथ ही, गंदी और इसमें मौत और भ्रष्टाचार जैसी अजीब और परेशान करने वाली गंध भी आ रही थी। ओजिपवे, इस्टन क्री, वेस्टमिन स्वैंपी क्री, नसकापी और इनुविद्या में वेंडीगो को अकसर ऐसे दिगजों के रूप में वर्नित किया जाता है जो मनुष्यों से कई गुना बड़े होते हैं। यह विशेष्टा अन्य अलगोंक्वियन संस्कृतियों में मितकों से अनुपस्थित है। जब भी कोई वेंडीगो किसी अन्य व्यक्ति को खाता है, तो वह अभी अभी खाए गए भोजन के अनुपात में बढ़ता है। इसलिए वह कभी भी त्रिप्त नहीं हो सकता है। इसलिए वेंडीगो को एक साथ पेटू और भुखमरी के कारण बेहत पतले के रूप में चित्रित किया गया है। कुछ व्रित्तान्तों में वेंडीगो का वर्णन किया गया है जो या तो पूरी तरह से फर से रहित है या बर्फसफेद फर से ढखा हुआ है जो अकसर उलजा हुआ और खून से सना हुआ होता है। ऐसा कहा जाता है कि इसमें भयानक विशेश्टाएं हैं जिसमें तेज पीले नुकीले दान्तों से भरा मुव शामिल है और इसके हाथ और पैर घा तक उस तरह नुकीले पंजे में समाप्त होते हैं। इसके मुड़े हुए होंट खून से सने हुए हैं और इसकी जीब घिनित गहरे नीले रंग की है। कभी-कभी वेंडिगो को ज्यादातर मानवाकार के रूप में चित्रित किया जाता है, जो एक शव जैसा दिखता है, जिसका सिरहिरन के समान होता है, जो सींगों से भरा होता है, वेंडिगो को लोलुपता, लालच और अधिकता के अवतार के रूप में देखा जाता है, व मनुष्य वेंडीगोज में बदल सकते हैं। इस प्रकार मिथक ने सहयोग और सन्यम को प्रोचसाहित करने की एक विधी के रूप में कार्य किया। अन्य स्रोतों का कहना है कि वेंडीगोज का निर्मान तब हुआ जब मानव ने जीवित रहने के लिए नर्भक्षन का सहारा लिया। बहुत लंबे समय तक इनके संपर्प में रहने से मनुष्य भी वेंडीगोज में बदल सकते हैं। इसके अतिरिक्त वेंडीगोज अकसर सर वेंडी चीखे निकालता है जो पूरे जंगल में गून जती है, जो इसे सुनने वालों में दहशत पैदा कर देती है। असिनिबाइन, क्री और ओजिबवे के बीच वेंडीगोज की गंभीरता को सुद्रिध करने के लिए कभी-कभी अकाल के दौरान एक व्यंग्यपूर अपचारिक न्रीति किया जाता है। कई दर्ज मामलों में नर्भक्षन को रोकने के लिए व्यक्ति को मार दिया गया है। कुछ क्री लोग कथाएं वसायुक्त जानवरों के मास खाने या जानवरों की चर्बी पीने से इलाज की सलाह देती हैं। जिन लोगों का इलाज किया गया है, वे कभी-कभी इलाज की प्रक्रिया के हिस्से के रूप में बर्फ की उल्टी कर सकते हैं। वेंडीगो मनोविकृती के सबसे प्रसिध मामलों में से एक में अलबर्टा का एक प्लेन स्क्री ट्रैपर शामिल है, जिसका नाम स्विफ्ट रनर है। 1878 की सर्दियों के दौरान स्विफ्ट रनर और उसका परिवार भूख से मर रहे थे और उनके सबसे बड़े बेटे की मृत्यू हो गई। हडसन की बे कमपनी पोस्ट पर आपातकालीन खाद्य आपूर्ती से 25 मील दूर स्विफ्ट रनर ने अपनी पत्नी और शेश पांच बच्चों को मार डाला और खा लिया। यह देखते हुए कि उसने खाद्य आपूर्ती के बहुत करीब नर्भक्षन का सहारा लिया। और उसने उपस्थित सभी लोगों को मार डाला और उनके अवशेशों को खा लिया। यह पता चला कि स्विफ्ट रनर भुखमरी से बचने के लिए अंतिम उपाय के रूप में शुद्ध नर्भक्षन का मामला नहीं था। बलकि एक वेंडिगो मनोविकृती से ग्रस्थ व्यक्ती। अंतिता उसने कबूल कर लिया और फोर्ट ससकेचेवान में अधिकारियों द्वारा उसे मार डाला गया। वेंडिगो मनोविकृती से जुड़ा एक और प्रसिध मामला जैक फिडलर का था, जो एक ओजिकरी प्रमुक और चिकित सक थे, जो वेंडिगो को हराने की अपनी शक्तियों के लिए जाने जाते थे। कुछ मामलों में इसमें वेंडीगो मनोविकृती से पीडित लोगों की हत्या शामिल थी। परिणा मस्वरू, 1907 में फिडलर और उनके भाई जोसेफ को कनाडाई अधिकारियों ने हत्या के आरोप में गिरफतार कर लिया। जैक ने आत्महत्या कर ली, लेकिन जोसेफ पर मुकदमा चलाया गया और उसे आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई। आखिरकार उन्हें माफी दे दी गई लेकिन इस माफी की खबर मिलने से तीन दिन पहले ही जेल में उनकी मृत्यू हो गई। एक और कुख्यात मामला 1600 के दशक का है, जब ग्लूस्कैप नाम का एक व्यक्ती हताशा और लोलुपता के कारण कथित तौर पर वेंडीगों में बदल गया, जिससे आसपास की जन जातियों में आतंक फैल गया। तो हमें दवेंडीगों के बारे में बस इतना ही मिला और देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो कृप्या लाइक बटन दबाएं, यदि आप अधिक वीडियो देखना चाहते हैं, तो सदस्यता बटन दबाएं, और यदि आपको कुछ कहना है, तो कृप्या एक टिपणी छोड़े।